हेलो, सो आज की रीडिंग हम करने वाले हैं। देखेंगे आज की इस रीडिंग में कि आपके पर्सन AAJ SUBAH SE UNKE DIL MEIN KYA CHAL RAHA HAI, ठीक है, यानी कि AAJ SUBAH SE UNKE DIL MEIN KYA CHAL RAHA HAI आपके लिए। <laughs> अभी तक जब आप ये वीडियो देख रहे हो उस वक्त, यानी कि सुबह से लेकर के उस वक्त तक लिए ये होगी। और ये टाइमलेस रीडिंग होती है, मेरी हर रीडिंग टाइमलेस रीडिंग होती है। क्योंकि मैंने कमेंट बॉक्स में देखा था कि आप लोग बोल रहे थे कि दी टाइमलेस है या नहीं है, तो ये रीडिंग मेरी हर रीडिंग टाइमलेस होती है, है ना। तो आप लोग जब भी इस रीडिंग को देखोगे, चाहे आप रात में देखो, चाहे दिन में देखो, चाहे सुबह में देखो, वो उस टाइम के लिए ही होगी। ओके, जनरल रीडिंग है, इस बात का ख्याल रखना है आपको। हर एक पॉइंट रेजोनेट करे कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और हर एक पॉइंट रेजोनेट कर जाती है तो बहुत अच्छी बात है <laughs> है ना। तो ये है। और जिनको भी मुझसे Tarot reading करवानी है या फिर पाम रीडिंग करवानी है या फिर कुंडली रीडिंग करवानी है, वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे आप कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। ओके, और वहाँ पे सारी डिटेल्स आपको दे दी जाएंगी, कैसे कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है, सब चीज़ वहीं पे समझाया जाएगा आपको। ओके, सो उसके लिए बेफिक्र रहो आप। सो जिनको भी करवानी है, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं पेड रीडिंग करवाने में, पाम रीडिंग करवाने में या कुंडली रीडिंग करवाने में, सो कांटेक्ट कर सकते हैं आप लोग। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग्स को स्टार्ट। मैं अपने ईश्वर को याद कर रही हूँ, एंजल्स को याद कर रही हूँ, और आपको क्या करना है, अपने पर्सन को याद करना है, ठीक है। ओके, चलो फिर मेरी कैंडल तो जल गई है, अब मैं देखूंगी, है ना, अब मैं देखूंगी कि आपके पर्सन और आपके बीच में क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या-क्या, अ, फीलिंग्स वगैरह मैं सब देखूंगी AAJ SUBAH की। <laughs> ओके, तो चलो फिर तैयार हो जाओ। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए। मुझे यहाँ दिख रहा है टू ऑफ सॉर्ड्स, ठीक है, टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जैसे होता है ना कि वो ऐसे रहता है, है ना, यानी कि उनकी तलवार क्या होती है, एक, एक दूसरे के अपोजिट होती है। यानी कि क्या है कि यहाँ पे क्रॉस रोड है, आपके पर्सन के सामने मुझे क्रॉस रोड वो दिख रहा है कि उनके सामने कुछ क्रॉस रोड है। I think वो कंफ्यूज हैं आपको लेकर के, अपने रिलेशनशिप को लेकर के, अपने फ्यूचर को लेकर के, आपके साथ अपना फ्यूचर हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा। ये पर्सन उस चीज़ को लेकर के कंफ्यूज है। मुझे यहाँ पे उनकी क्लैरिटी नज़र नहीं आती है। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके लिए डिसीज़न कई कई बार उन्होंने सोचा कि मैं लेता हूँ, मैं ले लूँगा। आपको कई बार उन्होंने कहा कि सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, सारी चीज़ें हो जाएंगी, टेंशन मत लो, लेकिन क्या होता है आखिरी टाइम में वो डिसीज़न नहीं ले पाते हैं, फंस के रह जाती हैं वही चीज़ें, है ना। सो, यहाँ पे वो है और दिखता है आपके, आपके कार्ड्स में, आपकी रीडिंग में स्पेशली। देखो ये पर्सन मुझे एकदम से टोटली दिखता है जैसे कि फैमिली है इनकी, फैमिली मुझे नज़र आ रही है, फैमिली, इसकी वजह से ये पर्सन जो है ना क्रॉस रोड पे खड़े हैं। वो फैमिली के पर्सन, वो इनके स्पेशली फादर मुझे नज़र आ रहे हैं, फादर या फिर एक होता है ना कि जैसे कि हमारे पुरोहित होते हैं, हमारे पंडित जी जो, जी जो होते हैं वो जो है ना हमें गाइड करते हैं, तो वो मुझे नज़र आ रहा है कि कुछ आप, आप हो सकते हो एक एस्ट्रोलॉजर हो सकते हो आप खुद भी, या फिर आपके पर्सन ही खुद एक एस्ट्रोलॉजर है, क्योंकि यहाँ पे एक एस्ट्रोलॉजर मुझे नज़र आ रहा है कि वो है यहाँ पे, ठीक। और यहाँ पे आ, मुझे दिखता है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में, ठीक है, आप दोनों के रिलेशनशिप में फैमिली इश्यूज है, फैमिली नहीं मान रही है या फिर थर्ड पार्टी है वो नहीं मान रही है। मुझे यहाँ पे एज गैप भी काफ़ी हद तक दिख रहा है, एज गैप, ठीक है, आपका और उनका जो है ना एज गैप है, लॉन्ग डिस्टेंस के साथ साथ जो है ना एज गैप भी मुझे नज़र आता है। इसके साथ ही दिखता है जैसे कि जब मिले थे तो वो होता है ना कि हाँ आप मेरे लिए बने हो और मैं आपके लिए, वो त, वो वाली एनर्जी दिखती है, जैसे कि आ, एक एक सपना जैसे कि पूरा हो चुका है और पूरा हो गया, मिल मिलने से जो है ना आप दोनों के मिलने से एक सपना जो अधूरा था वो पूरा होते हुए मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि दोनों एक दूसरे के साथ इतना कंफर्टेबल फील करते थे जैसे कि कभी किसी के साथ फील नहीं हुआ वो, कभी नहीं। खुल के बातें करना, खुल के इंजॉय करना, खुल के सारी बातें शेयर करना, है ना, वो सारी चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं कि हुई हैं। लेकिन फिर भी अभी आपके पर्सन नो, अभी कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं ना, कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं वो।
सो, uh, मुझे यहाँ पे दिखता है कि देखो uh, मैं रुक रुक के बोल रही हूँ क्योंकि मुझे चैनल होगा तभी मैं बोलूँगी। तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है और आपका जो रिलेशनशिप है इसमें एक टावर मोमेंट भी मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि अचानक से चीज़ें जो है ना सोच से वो परे नहीं थी, सोचा नहीं था कि ऐसा अचानक से होगा, लेकिन अचानक से हो गया। अचानक से आपके पर्सन ने आपको धोखा दे के निकल गए, ठीक। और आपको पता नहीं है, आपको पता बिल्कुल भी नहीं है कि उस पर्सन ने ऐसा किया क्यों है। क्या थर्ड पार्टी नहीं मान रही है, उनके घर वाले नहीं मान रहे हैं, या फिर कोई अदर रीज़न है, आप नहीं समझ पा रहे हो। लेकिन आपका आपको काफ़ी हद तक पता है कि ये जो है ना इसमें फैमिली इश्यूज़ हैं, फैमिली नहीं मानेगी, फैमिली क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोग ट्राई कर रहे हो फैमिली के लिए, लेकिन फैमिली का इशू जो है ना आपका मुझे क्लियर होता हुआ नज़र नहीं आता। फैमिली इश्यूज़ जो है ना वो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं आप दोनों के बीच में। चीज़ें मुझे ख़त्म होते हुए ही नज़र नहीं आ रही हैं आप दोनों के बीच में। काफ़ी हद तक मुझे दिखता है आपके, आपकी जो आपकी जो एनर्जी दिखती है इसके अनुसार से कि इंतज़ार में हो ना, है ना, अभी भी इंतज़ार में हो, जानते हो कि थर्ड पार्टी है, इंतज़ार कर रहे हो, घर वाले राज़ी नहीं हो रहे, फैमिली देखो मैरिड भी हो आप तो कोई इशू नहीं है, मैरिड भी हो तो कोई इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पे थर्ड पार्टी है, आप मैरिड पर्सन से ही डील कर रहे हो या आप खुद मैरिड हो, लेकिन यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे जो दिख रहा है वो दिख रहा है कि हाँ यहाँ पे मैरिज का कुछ इशू दिख रहा है कि आपके पर्सन सोचते हैं कि शायद ये मैरिज नहीं हो पाएगी, आप दोनों के बीच में मैरिज नहीं हो पाएगी, फिर हमारा रिलेशन कैसे होगा, है ना। तो वो सारी चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आती है। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए। बात यहाँ पे यही है कि आपके पर्सन जो है ना, आपके पर्सन जो है काफ़ी स्टक है और आप भी काफ़ी स्टक हो इस रिलेशनशिप को लेकर, ठीक है। सो ये हो गई रिलेशनशिप के स्टेटस की बात। अब मैं देखूंगी कि आपके पर्सन की फीलिंग्स, यानी कि फीलिंग्स के साथ साथ मैं ये देखूंगी कि आपके पर्सन आज सुबह आपको जो है आज सुबह से उनके दिल में क्या चल रहा है, क्या फील कर रहे हैं वो, ठीक है।
कल रात से लेके आज अभी तक, अभी तक उनके दिल में क्या चल रहा है। सुबह में तो खैर देखते हैं कि सुबह में क्या हुआ था। <laughs> प्लीज़ गाइड कीजिए। मुझे सॉन्ग चैनल हो रहा है, सातों जन्म में तेरे साथ रहूँगा यार, मर के भी मैं तुझसे प्यार करूँगा यार, है ना। सो वो मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे, वो साथ, वो प्यार, वो इमोशनल फीलिंग्स, सब चीज़ें नज़र आ रही हैं मुझे आपके लिए। हम्म, आज सुबह से इनके दिल में क्या चल रहा है। हो हो, सो चल तो रहा है। आज सुबह, आज सुबह से मुझे नज़र आ रहा है कि इन्होंने कोई, कोई सपना देखा है, कोई डरावना सा सपना देखा है इन्होंने, जिसकी वजह से, अ, जो है ना यहाँ पे इनको लग रहा है कि मैंने खो दिया उसे। इनको लग रहा है जैसे कि इन्होंने खो दिया है आपको, और इ-, इन्होंने खोया भी है तो अपनी गलती की वजह से, अपने बोलने की वजह से, अपनी, अपनी, अ, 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 अपनी फीलिंग्स की वजह से। इन्होंने जो अपने आप को रोका है ना, ये सब इन्हीं की वजह है। यहाँ पे मुझे नज़र आता है कि ये उसी चीज़ के लिए बार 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 ये पर्सन अपने आप को धकेल रहे हैं, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है आपकी, आपकी रीडिंग में कि, अ, देखो क्या है कि चीज़ें यहाँ पे, अ, क्लियर, अ, दिख रही हैं, क्लियर दिख रही हैं, क्लियर हैं भी कि आपके, आपके जो, अ, यहाँ पे एनर्जी है ना, दिखती है कि हाँ आप जो है काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक आप आगे बढ़ रहे हो। और आपके पर्सन ने जो आज सपना देखा है उस सपने के अनुसार से ये दिखता है कि आपने किसी और से शादी कर ली है, आपकी इंगेजमेंट किसी और के साथ हो गई है, किसी और के साथ जो है ना आप निकल लिए हो, है ना। तो यहाँ पे ये सपना मुझे इनका नज़र आ रहा है और इसी की वजह से जो है ना आज सुबह से इनके दिल में वो, वो, अ, होता है ना कि हाँ चीज़ें, अ, एक, एक डरावनी सी चलती रहती हैं। और ये सपना I think आप लोगों ने भी कहीं हद तक एक डरावना सपना तो देखा है, क्योंकि यहाँ पे वाइब्स मिल रही है मुझे आपकी भी कि दिखा है कुछ, कुछ, कुछ गड़बड़ है, है ना।
आपके पर्सन के दिल में चल रहा है अभी तक उसी सपने के बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं कि क्या ये सच है, क्या ये हो सकता है कि वो मुझे छोड़कर किसी और के साथ निकल जाए, किसी और के साथ चल जाए, किसी और के साथ इस रिलेशनशिप को छोड़ करके आगे बढ़ जाए, क्या ये पॉसिबल है, रियली पॉसिबल है? तो ये पर्सन जो है ना ऐसा सोच रहे हैं, मुझे एनर्जी दिखती है। ओके, और दिखता है कि देखो एनर्जी में तो ऐसा नज़र आ रहा है मुझे क्लियरली कि आप, आप जो है ना काफ़ी, आपके पर्सन अभी काफ़ी स्टक से हो चुके हैं, काफ़ी इनका, इनका दिल नहीं लग रहा है, काफ़ी इनका मन नहीं लग रहा है, आ, किसी भी, किसी भी काम को करने में इनका मन नहीं लग रहा है, क्योंकि ये जो है ना सुबह के सपने से डरे हुए हैं, तो इनके दिल में बार-बार वो चीज़ें आ रही हैं, बार-बार जो है ना अपने आप को ब्लेम कर रहे हैं, बार-बार अपने आप को जो है ना गिल्ट फील कर रहे हैं। यहाँ पे इन्होंने थर्ड पार्टी को नहीं छोड़ा, यानी कि अपने फैमिली में जो भी हैं उनके, उनके लिए अपना रिलेशनशिप त्याग दिया और उन, यहाँ स्टैंड नहीं लिया। सो उसके लिए जो है ना इस पर्सन के दिल में यहाँ पे यही चल रहा है कि क्यों मैंने ऐसा किया, क्यों मैं स्टैंड नहीं ले सकता, नहीं ले सकती, यानी कि अगर मैं नहीं लेता हूँ, नहीं लेती हूँ तो ये जो सपना मैंने देखा है ना वो पूरा होते देर नहीं लगेगा। किसी और के साथ जाते हुए मैं तो छोड़ चली बाबुल का देश, पिया का घर प्यारा लगे, तो कहीं ये ना करने लगे <laughs> है ना। सो, मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी काफ़ी हेडेक में है, काफ़ी परेशान है। ओके, सो यहाँ पे ये पर्सन अब सोच रहे हैं स्टैंड लेने का, इनके दिल में चल रहा है अब स्टैंड लेने का, इनके दिल में, इनके मन में चल रहा है कि हाँ स्टैंड लिया जा सकता है, स्टैंड ले लूँ, स्टैंड लेने से जो है ना आ, हो सकता है कि हाँ ये जो मैंने सपना देखा है ये कंप्लीट ना हो <laughs> क्योंकि ये सपना वाकई में बहुत डरावना था, बहुत बहुत ख़राब था, है ना। सो क्या करना है आपको, खुद को हील करना है। आपके पर्सन को लग रहा है, आपके पर्सन को लग रहा है कि हाँ आ, उसके साथ ही मेरी खुशियाँ बंधी हुई हैं, मेरी खुशियाँ जो है ना उसके साथ ही हैं, मैंने बहुत ट्राई कर लिया, मैंने बहुत कुछ कर लिया, लेकिन यहाँ पे जो है ना मुझसे नहीं हो पाएगा, अब अब नहीं हो पाएगा। हम्म, ये पर्सन आपकी फैमिली से भी बात करने वाले हैं। यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, इस पर्सन के दिल में चल रहा है कि फैमिली से बात करनी होगी, कुछ तो चक्कर चलाना होगा जिससे कि अपना चक्कर कंप्लीट हो <laughs> अपना रिलेशन कंप्लीट हो। सो, आपके पर्सन का तो मुझे नज़र आ रहा है, वेरी नाइस।
ला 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 ला। मुझे बार बार यही सॉन्ग क्यों चैनल हो रहा है? क्योंकि सपना तो देखा गया है, ख्वाब तो देखा गया है, सपना तो देखा गया है ना आपके साथ एक हैप्पी सी फैमिली हो, एक क्यूट सी फैमिली हो, आप दोनों साथ में हो और आप दोनों का साथ। तेरा मेरा प्यार अमर, फिर क्यों मुझको, मुझको नहीं तुझको <laughs> तुझको लगता है डर। तो ये मुझे, ये जो डर है वो मुझे हटता हुआ नज़र आ रहा है। आप दोनों के बीच में जो डर का सिस्टम बना हुआ है ना कि हाँ आप दोनों अलग हो जाओगे एंड ऑल, है ना, सो वो नहीं होने वाला है। टेंशन नहीं लो आप, बस पॉजिटिव रहो। और देखो वो जो हमारा ऊपर वाला बैठा है ना, वो बहुत दिमाग लगा के हमारी किस्मत को लिखता है। उसे पता है कि हम किसके साथ कब खुश रहेंगे। <laughs> ठीक है, सो उस पर सब छोड़ दो, ठीक, उस पर सब छोड़ दो, ठीक है। और चलो देख लेते हैं कि इस रिलेशनशिप में आगे क्या होने वाला है। ओके, ला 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 ला। क्या होने वाला है? ओके, सो यहाँ पे होने वाला है कि ये जो मैं सॉन्ग गुनगुना रही थी ना कि तेरा मेरा प्यार अमर, तो ये आप दोनों का जो प्यार है ये अमर है और ये कोई तोड़ नहीं सकता। कोई ऐसा पर्सन है नहीं जिसके तोड़ने से ये टूटेगा, ठीक है। बहुत लोग होते हैं कि जेलसी के कारण से कर देते हैं, लेकिन उनकी जेलसी की वजह से उनको कितनी तकलीफ़ होती है और बाद में वो लोग जो झेलते हैं ना उनको पता होती है। <laughs> तो यहाँ पे वही है कि अपना अपना कर्मा जो है ना वो पीछा नहीं छोड़ता, किसी का भी कर्मा किसी का पीछा नहीं छोड़ता। तो यहाँ पे यही है कि आपके पर्सन जो है ना और आप दोनों एक होने वाले हो, और जो ये आप दोनों का कर्मा चल रहा है, आप दोनों का आप दोनों के बीच में जो चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, ये ख़त्म होने वाली है। यहाँ पे ये रिलेशनशिप मुझे स्ट्रांग दिख रहा है, स्ट्रांग होते हुए दिख रहा है, स्ट्रांग वाइब्स आ रही हैं मुझे कि हाँ आप दोनों का रिलेशनशिप आगे जा सकता है। सो आप टेंशन नहीं लो, क्योंकि कार्ड्स मुझे क्लियरली कार्ड्स बता रही हूँ मैं, यहाँ पे फीलिंग्स मैं देख पा रही हूँ, जैसे कि आ, ये चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं, एनर्जी फील हो रहा है मुझे कि आपके पर्सन और आप दोनों एक होंगे। सो टेंशन नहीं लो, ठीक है। All is well, all is well, ठीक। आपको क्या करना चाहिए, वेट करना चाहिए या मूव ऑन करना चाहिए, ये भी देख लेते हैं। <laughs> प्लीज़ गाइड कीजिए, वेट या मूव ऑन।
वेट कर लो, वेट कर लो, ठीक है, वेट कर लो, ठीक, वेट कर लो आप, इनका डिसीज़न तो आने ही वाला है। सो अब आने वाला है तो डिसीज़न तो फिर क्या हड़बड़ हड़बड़ करना है ना, वेट कर लो। मुझे नज़र आता है कि वेट कर लो, आपके चांसेस अच्छे हैं, किस्मत अच्छी है <laughs> कि आपके पर्सन आपकी तरफ आने वाले हैं। ओके, सो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, ठीक है। सो मैं रीडिंग को करूँगी अब ख़त्म, मिलूँगी मैं अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.